Hello everyone, welcome to Mitra education hub. So friends, आज हम products of living organism के टॉपिक का पार्ट सेकंड जो है वो आज डिस्कस करेंगे। उसके क्वेश्चंस जो है आज हम इस सेशन में करने वाले हैं। तो जिन भी फ्रेंड्स ने product of living organism part first नहीं देखा है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। और ये सारे क्वेश्चंस वो डिस्कस करने वाले हैं हम आज के सेशन में जो कि किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं या फिर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आज के सेशन में वो सारे क्वेश्चंस जो है हम डिस्कस करने वाले हैं जो कि एसएससी, रेलवे, इन सभी एग्जाम्स में बार बार पूछे गए हैं। रेलवे में मीन्स हमारा मेन फोकस जो है रेलवे के अंदर एनटीपीसी और group D के अंदर है। साथ ही साथ यहाँ पर हम DRDO से रिलेटेड क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ जितने भी हमारे डिफेंस रिलेटेड एग्जाम्स में साइंस के जो भी क्वेश्चंस आते हैं उनका वेटेज काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उनको भी आज हम हमारे सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास। देखिए पिछले सेशन में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि सेब का कौन सा भाग जो है खाने योग्य होता है, तो उसका आज आंसर हम एक बार देख लेते हैं। जो खाने योग्य पार्ट होता है वो होता है मासल पुष्पासन। क्लियर, कौन सा पार्ट खाने योग्य होता है? मासल पुष्पासन मीन्स थैलेमस जो होता है इसका, थैलेमस पार्ट जो होता है वो इसका खाने योग्य पार्ट होता है। एक चीज़ और पूछी थी मैंने कि सेब जो है किस तरह का फ्रूट है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा false fruit. Clear, false fruit की कैटेगरी में आता है और साथ ही साथ जो है ओवेरीज को प्रोड्यूस करती है। क्लियर, तो देखिए यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है कि ये एक फॉल्स फ्रूट है और साथ ही साथ जो है ओवेरी द्वारा जो इसको उत्पन्न किया जाता है और इसका जो हमारा मासल पुष्पासन भाग होता है। क्लियर, मासल पुष्पासन भाग मीन्स जो थैलेमस है, थैलेमस में ही इसका निर्माण होता है और साथ ही साथ थैलेमस को ही जो है खाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय पशु चिकित्सा अनुसंधान कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस आपके पास दिए हुए हैं, आंसर दीजिए। ऑप्शंस है हमारे पास यूपी, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल या फिर हरियाणा। तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि जितने भी वीडियोस हम अपडेट करते हैं तो उनका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके और आप अपनी प्रिपरेशन को जो है वो रेगुलर कर सके। तो देखिए केंद्रीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान जो है वो आपका यूपी में स्थित है। क्लियर, यूपी में स्थित है। और यदि आपसे डेयरी अनुसंधान संस्थान पूछता, यूपी में कहाँ पर है ये? ये यूपी में आपका बरेली में स्थित है। क्लियर, और यदि आपसे पूछा जाए कि डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, तो डेयरी अनुसंधान संस्थान हम हरियाणा लगाएंगे, हरियाणा में कहाँ पर? करनाल में स्थित है। क्लियर टू ऑल। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ये आपका दिया हुआ है एक विशिष्ट फसल है। देखिए ऑप्शंस दिए हुए हैं, ऑप्शंस आपके तीनों जो क्वेश्चन में जो भी स्टेटमेंट दी हुई है उनको सेटिस्फाई करना चाहिए। देखिए रबी की फसल, इनमें से कौन सी रबी की फसल है सबसे पहले वो देखेंगे। देन उसके बाद जो कि साधारणतः गेहूं के साथ उगाई जाती है, क्लियर, और जिसे जलोढ़ मिट्टी चाहिए। तो देखिए आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं तिल, सरसों, सोयाबीन या फिर कपास। तो देखिए रबी की फसल इसमें से वो है और साथ ही साथ गेहूं के साथ भी उगाई जाती है, तो उसका आंसर जो होगा वो होगा सरसों, क्योंकि सरसों के लिए जो है जलोढ़ मिट्टी की रिक्वायरमेंट होती है। क्लियर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है।
नेक्स्ट देखिए फलों के अध्ययन को क्या कहते हैं। ये कई बार इंग्लिश में जो है वन वर्ड्स के अंदर भी आ जाता है और वैसे हमारे साइंस में बायो में भी इसके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है। तो देखिए जो फलों का, जो फलों का अध्ययन होता है, फलों के अध्ययन को हम क्या बोलते हैं? पोमोलॉजी बोलते हैं। क्या बोला जाता है? पोमोलॉजी। क्लियर? फलों के अध्ययन को क्या बोलते हैं हम? पोमोलॉजी बोलते हैं। क्लियर टू ऑल। अब देखिए इसमें यह भी पूछा जा सकता है कि हॉर्टिकल्चर क्या है। तो हॉर्टिकल्चर क्या होता है? जितनी भी हमारी वेजिटेबल्स होती हैं, फ्रूट्स होते हैं, जितने भी हमारे फ्लावर्स होते हैं, उन सभी का यदि उत्पादन किया जाता है, उन सभी का यदि प्रोडक्शन किया जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? हॉर्टिकल्चर बोला जाता है। क्लियर? व्यापारिक दृष्टि से किसी चीज़ को उगाना। नेक्स्ट देखिए, तालों और कृत्रिम जलाशयों में मत्स्य प्रजनन प्रक्रिया क्या कहलाती है? मीन्स मछली उत्पादन बो, बोल रहा है। नॉर्मली यदि हम इसको देखें तो मछली उत्पादन को क्या बोला जाता है? तो देखिए ऑप्शन दिया हुआ है हमारे पास, aquaculture, second is apiculture, third B option is fishing and C option is pisciculture. तो देखिए जो मछली उत्पादन की जो प्रक्रिया होती है, क्लियर, जो मछली उत्पादन होता है उसको हम क्या बोलते हैं? पीसी कल्चर बोलते हैं। क्या बोला जाता है? पीसी कल्चर बोला जाता है। क्लियर टू ऑल। ऐसे ही देखिए यदि एपीकल्चर देखें हम तो एपीकल्चर जो है शहद का उत्पादन होता है। एपीकल्चर क्या होता है? शहद का उत्पादन होता है। क्लियर। और ऐसे ही एक सेरीकल्चर आता है, सेरीकल्चर को हम क्या कहते हैं? रेशम उत्पादन में यूज लेते हैं। क्लियर, रेशम उत्पादन है sericulture. Clear to all. Next question देखिए फ्रेंड्स, फ्रेंड्स वीडियो को पॉज करके आप आंसर देने की कोशिश किया कीजिए, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा, साथ ही साथ आपको आपकी तैयारी का लेवल भी जो है पता लगेगा। क्लियर टू ऑल। और यदि कोई क्वेश्चन आप लगता है कि आप भूल जाएंगे तो आप उसको एक बार वीडियो को पॉज कर दीजिए, उसको नोट डाउन कर लीजिए नोट्स में, जिससे कि एग्जाम के लिए आपका नोट्स बन जाएंगे। और साथ ही साथ यदि आप इसको वीडियो बैक करके भी देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। क्लियर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित सूचना से फसल की पहचान कीजिए। देखिए हमको फसल की पहचान करनी है, कौन सी फसल जो है अधिकांशतः दक्षिण पश्चिम भारत में उगाई जाती है, दक्षिण पश्चिम भारत में जो है उगाई जाती है। और सेकंड हमसे कह रहा है कि जो डैंड मृदा होती है, क्लियर, ड्रैंड जो मृदा होती है, ड्रैंड जो सॉइल होती है वो इसकी खेती के लिए उपयोगी होती है और साथ ही साथ ये लोचदार होती है। तो देखिए ड्रैंड एक बार समझ लीजिए, ड्रैंड जो है ना, ड्रैंड से मीन्स हमारा यहाँ पर जो है ब्लैक सॉइल से ही है। क्लियर, काली मिट्टी जो होती है ना, ब्लैक सॉइल से यहाँ पे हमारा ड्रैंड का मीनिंग है। तो हमारी जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा हमारा कपास, जो हमारा कॉटन होता है ना वो दक्षिण पश्चिम भारत में उगाया जाता है, साथ ही साथ ड्रैंड है और लोचदार भी होती है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिंथेटिक औषधि इसमें से कौन सी? देखिए एक होता है सिंथेटिक, एक होता है नेचुरल, एक होता है सिंथेटिक, एक होता है natural. Synthetic means man made होती है और नेचुरल मीन्स कि जिनको नेचर से हम डायरेक्टली क्या कर लेते हैं, रिसीव कर लेते हैं। क्लियर। तो देखिए मॉर्फिन है, रिसर्पिन है, एस्पिरिन है या फिर टैक्सोल है। तो देखिए जो एस्पिरिन होती है, एस्पिरिन होती है वो कैसी एक औषधि है, वो एक सिंथेटिक औषधि है। क्लियर, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सीरीज का, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है।
तो देख लीजिए एस्प्रिन जो एक क्या होती है, दर्द नाशक औषधि होती है, क्लियर। और साथ ही साथ इसका जो फॉर्मेशन है वो रसायनों द्वारा किया जाता है। आप देखिए एस्पिरिन को ही क्या बोला जाता है, कई बार एसिटो ऑक्सी बेंजोइक एसिड के नाम से भी क्वेश्चन आ जाता है, एसिटो ऑक्सी बेंजोइक एसिड, क्लियर। और इसको हम जो है हृदय रोग में भी यूज लेते हैं, हृदय रोग में भी कई बार दी जाती है। Clear to all. Next question देखिए, देखिए विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में मैंने PRIVIOUS ऑडियोज में बताया हुआ है, मेरे PRIVIOUS ऑडियोज जो है प्लेलिस्ट में बने हुए हैं, Topic वाइज डले हुए हैं, आप वहाँ पर जाकर उनको देख लीजिए, जिससे कि आपके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। देखिए बी ट्वेल्व जो है भारत की कौन सी कंपनी एशिया की एकमात्र निर्माता है विटामिन बी ट्वेल्व की? ऑप्शन दिए हुए हैं आपके पास Sandoz, Marind, C one is Dabur and fourth one is Cadila. तो देखिए जो मैरिंड है, मैरिंड जो है आपकी वो बी ट्वेल्व को उत्पादित करने वाली कंपनी है। और बी ट्वेल्व का जो हम मैंने नाम बताया था, बी ट्वेल्व का जो नाम होता है वो क्या होता है, साइनोकोबालामिन होता है। क्यों? क्योंकि इसमें जो है कोबाल्ट पाया जाता है। तो क्वेश्चन ऐसे भी आ जाता है कि इनमें से कौन से विटामिन में जो है कोबाल्ट पाया जाता है, तो हम जो राइट आंसर कर देते हैं वो क्या करते हैं, vitamin B one two, vitamin B twelve. Clear. तो ये बी कॉम्प्लेक्स के सारे के सारे सदस्य हैं। क्लियर। विटामिन से रिलेटेड Topic मैंने पढ़ाया हुआ है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जेली स्टार्च प्रोटीन उदाहरण है। देखिए ये इस तरीके के क्वेश्चंस काफ़ी बार पूछे जाते हैं कि कौन सा विलयन किसके अंदर जो है मोस्टली है। तो देखिए जो जेली स्टार्च प्रोटीन होता है वो आपका जो आंसर है, इसका राइट आंसर होगा द्रव का ठोस में विलयन माना जाता है। क्लियर, द्रव का ठोस में विलयन, C option is the right answer. Clear. अब देखिए जेली सबको पता होगा, जेली मीन्स जो है आपका सेमी सॉलिड चीज़ होती है, स्टार्च कार्बोहाइड्रेट है और साथ ही साथ जो प्रोटीन होता है वो एमिनो एसिड से बनता है, एमिनो एसिड्स के व्युत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसकी उपस्थिति के कारण कुछ तेल संपन्न बीजों को लंबी अवधि तक उनके तेल में किसी परिवर्तन के बिना जमा किया जा सकता है? तो देखिए ऑप्शन दिए हुए हैं आपके पास, प्रतिऑक्सीकारक, वसा, प्रोटीन्स या फिर असंतृप्त वसा अम्ल। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा असंतृप्त वसा अम्ल। असंतृप्त वसा अम्लों को ही क्या होता है, बिना किसी परिवर्तन के हम जमा कर सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, इसमें से कौन सी दवा जो है टाइफाइड उपचार में लगती है? Sulpha drug, vitamin A, chloroquine या फिर क्लोरोमाइसिटिन। क्लियर। अब देखिए जो टाइफाइड है, टाइफाइड के उपचार में हम कौन सी दवा का इसमें से यूज़ करेंगे, आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डिजीज से रिलेटेड और साथ ही साथ जो इसमें यूज़ होती है ड्रग्स। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा क्लोरो माई माइसेटिन। क्लोरोमाइसेटिन जो है वो टाइफाइड के उपचार में यूज़ ली जाती है। अब यदि क्लोरोक्विन की बात करें तो क्लोरोक्विन जो होता है वो मलेरिया के उपचार में जो है यूज़ लिया जाता है। Clear to all. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, group D की एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है 2018 में, लेटेस्ट क्वेश्चन है। पौधों में उत्पन्न वो हार्मोन जिसकी वजह से पौधे सूर्य प्रकाश की ओर झुक जाते हैं। क्लियर। तो देखिए ऑप्शन दिए हुए हैं आपके पास, ऑक्सिन, जिब्रे जिब्रेलिन्स या फिर साइटोकिनिन्स या फिर एस्कॉर्बिक अम्ल। देखिए जो एक हार्मोन है तो हार्मोन में ये अम्ल तो वैसे भी नहीं आएगा, तो ये वाला ऑप्शन गलत हो गया। अब देखिए हमें इनमें से जो है चूज़ करना है। तो देखिए जो पौधे जो हैं ऑक्सीजन हार्मोन की वजह से जो है सूर्य के प्रकाश की ओर झुक जाते हैं और फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन को कंप्लीट करते हैं। तो देखिए ऑक्सीजन पौधे का एक हार्मोन होता है और बेसिकली कहाँ पे पाया जाता है? तनों के शीर्ष भाग में। क्लियर। और इसका काम क्या होता है बेसिकली बस ये समझ लीजिए, इसका काम जो है कोशिकाओं की लंबाई में वृद्धि को उत्प्रेरित करना होता है। साथ ही साथ जब पौधे जो है अपना भोजन बनाते हैं तो उस टाइम जो है ये प्रकाश की ओर झुका देता है। क्लियर टू ऑल। नेक्स्ट देखिए, कौन सा गुण द्विबीजपत्री पौधों का एक गुण नहीं है? देखिए द्विबीजपत्री पूछा है इसने, द्विबीजपत्री का गुण नहीं है और ये भी पूछा है नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आरआरबी में पूछा गया क्वेश्चन है ग्रुप डी में। तो देखिए जालीदार शिरा रचना, दो बीज पत्र, मुख्य जड़ और रेशेदार। अब देखिए द्विबीजपत्री का एक गुण नहीं है, तो रेशेदार जो जड़ होती है वो द्विबीजपत्री में नहीं पाई जाती है, वो एक बीज पत्री में पाई जाती है। तो देखिए एक्सप्लेनेशन एक बार, रेशेदार जड़ मतलब फाइब्रस रूट जो होता है वो एक बीज पत्री में पाए जाते हैं, जबकि द्विबीजपत्री में जो है रेशेदार जड़ों का क्या होता है, अभाव होता है। क्लियर टू ऑल। तो इस तरीके के क्वेश्चन आजकल आ रहे हैं, इस पर आप ध्यान रखिए। अब देखिए कुछ हम वन लाइनर्स जो है डिस्कस करते हैं आज की सीरीज में, कुछ वन लाइनर्स डिस्कस करेंगे जो कि नॉर्मल से फैक्ट्स होते हैं जिनके बारे में हमको नहीं पता होता है और पेपर में इनके बारे में पूछ लिया जाता है। देखिए पहाड़ों के जो जीवाश्म होते हैं उनको क्या बोला जाता है? पिंडक बोला जाता है। क्लियर। केचुए की आंखें नहीं होती है, इंपॉर्टेंट है। क्लियर। पशु जगत का सबसे द्रुतम सजीव जो है चीता माना गया है। क्लियर टू ऑल। स्तनधारी जितने भी होते हैं उनके हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? चार कोष्ठ। मीन्स जो चार कोष्ठ का मतलब यहाँ पे चार चैम्बर है, one two three and four. Clear to all. तो ये पूछा जाता है कई बार पेपर में। अब स्तनधारी जो भी होते हैं उन सभी में जो है चार आंसर करेंगे। मछली एक मेरुदंडी है। कोवा जो होता है आपका फेफड़ों से श्वसन लेता है, नॉर्मल है। एक ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इसमें से कौन सा आपको ऑप्शन दे देगा कि कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसमें रक्त नहीं पाया जाता, ब्लड नहीं पाया जाता, लेकिन फिर भी वो क्या करते हैं, श्वसन करते हैं। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है हाइड्रा। क्लियर। देखिए जितने भी शाकाहारी पशु होते हैं उनके अंदर बड़ी आंत पाई जाती है। क्लियर। मच्छर जो होता है बाह्य परजीवी वर्ग के अंतर्गत आते हैं। इसी तरीके से बिच्छू जो होता है वो श्वसन किससे करता है? बुक लंग से करता है। क्लियर। जैसे हम लंग से करते हैं उसके में एक बुक लंग ऑर्गन होता है, वहां से करता है। Clear. Next next question most important है, हिप्पोक्रेटस। हिप्पोक्रेटस जो है औषधि का जनक माना गया है उनको। क्लियर। काफी बार पेपर में पूछा जाता है। ऐसे देखिए एस्पिरिन और पेनिसिलिन जो होती है चमत्कारिक औषधि होती है। एस्पिरिन के बारे में मैंने अभी बताया है ये कैसी एक सिंथेटिक औषधि है और साथ ही साथ चमत्कारिक औषधि के नाम से भी जानी जाती है। केचुए में जो है स्पष्ट और बंद रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। क्लियर।
क्लोज जो आपका सर्कुलेटरी सिस्टम होता है किसमें पाया जाता है? केचुए में पाया जाता है। ऐसे तिलचट्टा जो होता है वो आपका ट्रैकिया के थ्रू क्या करता है? सांस लेता है। तो ये एक तरह से रिवीजन ही हो रहा है जितना भी मैंने आपको बताया था PREVIOUS ऑडियोज में। मलेरिया के लिए बताया हुआ है मैंने, सिनकोना वृक्ष से प्राप्त औषधि से जो है उपचारित किया जा सकता है। क्लियर? सिनकोना वृक्ष से जो है इसकी छाल से प्राप्त होती है। नेक्स्ट है हमारे पास जानवरों में बड़ी आंत, सबसे बड़ी आंत जो है वेल की होती है। ठीक है, बहुत सारे जो जानवर होते हैं उनमें सबसे बड़ी आंत जो है वो किसकी पाई जाती है? वेल की पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड मैंने एक चीज़ और बताई थी आपको, साइकस पौधा जो है फल नहीं देता किंतु बीज पाए जाते हैं। क्लियर, बीज जो है पैदा करता है। ऐसे ही मैंने चीड़ का एक पेड़ बताया था PREVIOUS ऑडियो में, PREVIOUS वीडियो में, कि वो जो है बीज देता है लेकिन उसके फल नहीं पाए जाते हैं। क्लियर, नारियल का जो खाने योग्य भाग होता है वो क्या होता है? भ्रूण पोष होता है। क्लियर, अब देखिए कुछ क्वेश्चंस और हैं हमारे पास, तो इनको भी एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। वन लाइनर्स कई बार पूछ लिए जाते हैं लेकिन हमारी नॉलेज में नहीं रहते हैं। रेशम के कीड़े का जो भोज्य पदार्थ होता है वो होता है शहतूत की पत्ती। क्लियर, नेक्स्ट है हमारे पास जैविक तंत्र द्वारा उत्पादित और जैविक तंत्र की अभिक्रियाओं को प्रेरित करने की अति साधारण जो क्षमता होती है उसको ही क्या बोला जाता है? हार्मोन बोला जाता है। क्लियर, अफीम पौधे के अपरिपक्व फल के लेटेक्स से बनाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, तने की जो कटाई की जाती है, तने की कटाई का प्रयोग गन्ने को पुनः उगाने के लिए किया जाता है। क्लियर, अभी एक ग्राफ्टिंग से रिलेटेड आएगा, उसको भी हम अभी समझेंगे। देखिए लोमी मिट्टी जो है सारे पौधों पौधों के लिए जो है सबसे उपयुक्त मिट्टी मानी गई है। नेक्स्ट देखिए, ग्राफ्टिंग से रिलेटेड है, इंपॉर्टेंट है, किसी मोनोकोट में कलम लगाना, मीन्स कलम लगाने को ही ग्राफ्टिंग बोला जाता है। मोनोकोट में जो है पॉसिबल नहीं होता है, क्यों? क्योंकि उसमें वैस्कुलर कैम्बियम जो है अनुपस्थित होता है, एब्सेंट होता है vascular cambium. Clear, most important question है। नेक्स्ट देखिए हमारे पास भूक्षरण को नियंत्रित करने के लिए सीढ़ीदार टीला बनाना, बांध बनाना और वृक्षारोपण, ये सारे के सारे जो हैं इंपॉर्टेंट होता है। भूक्षरण मतलब कि भूस्खलन और भूषण होता है ना, उससे रिलेटेड ये लाइन है। तो देखिए नेक्स्ट हमारे पास थोड़े से वन लाइनर और है, देख लीजिए एक बार। रोजा 64 ए, सोनारा 64, शरबती सोनारा प्रजातियां, ये सारी जो है गेहूं की उच्च उत्पादन की श्रेणी है। क्लियर, गेहूं की जो है उत्पादन की श्रेणी में मानी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इथाइलिन हार्मोन। जो इथाइलिन हार्मोन होता है वो क्या होता है? फलों को पकाने के लिए प्रयोग किया जाता है। ऐसे ही गैस होती है एसिटिलीन, वो भी इसी से रिलेटेड मानी गई है। नेक्स्ट देख लीजिए, गाय का गोबर जो होता है जैव विघटनीय पदार्थ और जैव अविघटनीय पदार्थ। क्लियर, साथ ही साथ पर्यावरण प्रदूषण न करने वाला पदार्थ माना गया है। तो काफ़ी जो इसको यूज़ लिया जाता है खाद में, इसीलिए। नेक्स्ट देखिए, तर्कु तंतु जो है किसके बने होते हैं? काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है ये भी। ऑप्शंस दे देगा। देखिए हम यहाँ पर वन लाइन इसलिए डिस्कस करें जिससे कि आपको सीधा आंसर याद हो जाए। क्लियर, तो ऑप्शंस में कंफ्यूजन ना रहे। देखिए तर्कु तंतु क्या होते हैं? ट्यूबिलियन के बने होते हैं। क्लियर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट मैं आपको बता चुका हूँ, कुनैन जो होता है सिनकोना पेड़ सिनकोना के पेड़ से जो है निकाला जाता है। क्लियर, एक औषधि है ये। नेक्स्ट देखिए, मानव के लिए जो लाख कीट, रेशम का कीड़ा और मधुमक्खी तीनों ही जो है उपयोगी होते हैं। और रेशम के उत्पादन को क्या बोला जाता है, मैंने अभी बताया था थोड़ी देर पहले ही, सेरीकल्चर बोला जाता है रेशम के उत्पादन को। नेक्स्ट देख लीजिए, पारिस्थितिक समुदाय का उत्कृष्ट उदाहरण घास का मैदान माना गया है। ये घास के मैदान से रिलेटेड भी क्वेश्चन जो है बन जाते हैं। क्लियर टू ऑल। तो फ्रेंड्स ये थे हमारी आज की सीरीज़ के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आपको हमारी सीरीज़ कैसी लगी, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आए होंगे क्वेश्चंस। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो से रिलेटेड अगर कोई सजेशन देना चाहते हैं तो वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ यहाँ पर रीजनिंग और इंग्लिश से रिलेटेड भी प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन हमारे यहाँ पर कराए जाते हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन सभी को देख सकते हैं। Okay friends, thank you, bye bye. एक बार फिर मिलेंगे हम हमारी नई वीडियो के साथ। Thank you so much.